आपकी कक्षा नौ के अध्याय तीन में पदावली शीर्षक से कुछ पद हैं जिनकी रचना मीराबाई जी ने की है। आज हम लोग तीसरे पद की व्याख्या सीखेंगे। बहुत ही सरल है, बहुत ही सुंदर पद हैं। सबसे पहले हम लोग एक निगाह सभी शब्दों पर दौड़ा लेते हैं। यदि कहीं कोई कठिन शब्द है तो उसके सरल अर्थ को जान लेते हैं, फिर व्याख्या करते हैं। मायरी, ये वही रहेगा, ठीक है, ये नहीं बदलेगा। मैं तो इसका भी अर्थ वही रहेगा। लियो मतलब लिया है, गोविंदो माने श्री कृष्ण को, मोल का मतलब कुछ दे करके बदले में कुछ लेना मोल कहलाता है। ये ज़रूरी नहीं कि आप पैसा देकर ही कुछ लें, अगर कोई चीज़ आप लेते हैं किसी से उसके बदले में कुछ देते हैं तो मोल कहलाती है, ठीक है। कोई कहे, कोई कहता है, छाने मतलब छिप कर, छिप कर चोरी चोरी, छाने छिप कर चोरी चोरी। कोई कहे, कोई कहता है, चुपके चुपके से, लियोरी लिया है। बजंता ढोल मतलब ढोल बजाकर अर्थात ऐलान करके, सबको बता के, जो अच्छा लगेगा एक शब्द हम लोग ले लेंगे। कोई कहे, कोई कहता है, मुहंगो मतलब महंगा है। कोई कहे, कोई कहता है, सुहंगो मतलब सस्ता है। लियोरी लिया है, तराजू तौल, तराजू से तौल कर। कोई कहे, कोई कहता है, कारो काला। कोई कहे, कोई कहता है, गोरो गोरा। लियोरी लिया है। अमोलक माने अमूल्य, जो बहुत कीमती हो, अमूल्य। मोल यहाँ भी आया है, आपने देखा है, खरीदना। याही को, इसी बात को, याही को मतलब इसी बात को सब जानते हैं, सब जानत है, सब जानते हैं। लियोरी लिया है, आँखी खोल, आँख खोल कर अर्थात सोच समझ कर। मीरा को, मीरा को, मीरा को प्रभु श्री कृष्ण, दर्शन दर्शन, दीन्हो दिया है। पूरब माने पूर्व पहले, जन्म जन्म, कौ का जन्म का, कौल माने वचन या प्रतिज्ञा, जो भी आपको अच्छा लगे ले लीजिए। सभी कठिन शब्द हो गए। अब हम लोग इसकी व्याख्या करें उसके पहले थोड़ा सा संदर्भ और प्रसंग की भी बात कर लें, क्योंकि परीक्षा में संदर्भ और प्रसंग भी आपको लिखना होता है। तो यदि संदर्भ की बात करें तो जब मैंने पदावली का पहला पद पढ़ाया था तो वहाँ पर मैंने आपको संदर्भ बताया था, वही संदर्भ यहाँ भी होगा, तो पहले भाग से देख लीजिए। प्रसंग बार बार बदलता है, तो चलिए प्रसंग लिख लेते हैं।
आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे और डैश डालकर लिखेंगे, प्रस्तुत पद में मीराबाई जी ने कृष्ण जी के प्रति अपने सच्चे प्रेम को स्वीकार करते हुए अपने निर्णय को सभी प्रकार से उचित बताया है और आपका प्रसंग पूरा हो जाएगा। चलिए अब व्याख्या की बात करते हैं। आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे, प्रस्तुत पद में, प्रस्तुत पद में मीराबाई श्री कृष्ण जी के प्रति अपने सच्चे प्रेम को प्रदर्शित करते हुए कहती हैं। आ जाइए काव्य पर, प्रदर्शित करते हुए कहती हैं, मैंने तो इसको छोड़ दीजिए, इस ठीक है, इसको छोड़ दीजिए, मैंने तो अपने श्री कृष्ण को अपना प्रेम रूपी, अप, अपने जोड़े अपना प्रेम रूपी धन देकर मोल खरीदा है, मोल लियो है, मोल खरीदा है। आगे चलिए, कोई कहता है मैंने छिप कर के उन्हें खरीदा है, कोई कहता है मैं उन्हें चुपके से मैंने लिया है, ले फिर अपने जोड़े, लेकिन मैं कहती हूँ कि मैंने उन्हें ढोल बजाकर अर्थात ऐलान करके लिया है। कोई कहता है कि मेरे श्री कृष्ण भगवान महंगे हैं, मैंने उन्हें महंगा खरीद लिया है। कोई कहता है मैंने उन्हें सस्ते में पा लिया है। लियो री तराजू तोल, लेकिन मैं जानती हूँ कि मैंने अपने जोड़े, लेकिन मैं जानती हूँ कि मैंने उन्हें न तो सस्ता खरीदा है और न महंगा खरीदा है, मैंने उन्हें अपने हृदय रूपी तराजू से भली भांति तौल कर खरीदा है। कोई कहता है कि काले हैं, कोई कहे कारो, कोई कहता है काले हैं, कोई कहता है गोरे हैं, लेकिन मैं जानती हूँ, अपने जोड़े, लेकिन मैं जानती हूँ मेरे कन्हैया ना तो काले हैं ना तो वो गोरे हैं, वो बहुमूल्य हैं और मैंने उन्हें अपने प्रेम के बदले में खरीदा है, मोल लिया है, खरीदा है। इस बात को सब जानते हैं कि मैंने अपने जोड़े, कि मैंने अपने कन्हैया को भली भांति आँख खोलकर अर्थात सोच समझ करके खरीदा है, अर्थात उनसे प्रेम किया है। मीराबाई कहती हैं, ये जो मेरे प्रभु श्री कृष्ण ने मुझे दर्शन दिया है, यह उनके द्वारा मुझे पूर्व जन्म में दिया गया वचन है, इस जन्म की यह बात नहीं है। और आपकी व्याख्या पूरी हो जाएगी।